दोस्तों आज मैं आपके लिए पाँच एसी चोकाने वाली घटनाई लेकर आया हूँ जिन में लोगों को अचानक कुछ एसा मिला जिनोंने उन्हें रातो रात करोड़ पती बना डाला जिनको देखने के बाद आपका दिमाग भी चक्रा जाएगा टू ग्रीन बोक्स 2006 में एक कंस्ट्रक्टर जिसका नाम बोव फिल्टर था जब एक 83 साल पुराने घर में काम कर रहा था तबी उसे वाँ अचानक दिवार में दो हरे रंग के बोक्स मिलतें जिसमें करीबन एक लाग बैयाशी अजार डोलर मुझूद थे और उस जगा का एड्रेस भी यहां मु उस घर के मालिक से उस केश को जीत भी जाता है बेसबोल कार्ड्स बहतर साल की एक ओरत जिसका नाम बरनाईस था एक दिन अचानक अपने घर में एक बेसबोल कार्ड ढूण लेती है जिस कार्ड को पहले तो हो 10 डोलर में सेल कर रही थी लेकिन उसकी दोस्त ने उसे एसा कर करने के लिए मना कर दिया क्योंकि वो कोई एसा वेसा कार्ड नहीं था बलकि 1899 में छपा रेड डोवकिन टीम का कार्ड था जिसे जब बाद में बेचा गया तो उसे उस कार्ड के बदले करीबन 75,000 डोलर से भी जादा की कीमत मिली सन 1992 में इंग्लेंड में रेने वाला एक किसान अपने हतोडे को खो देता है जिसको खोजने के लिए जब वो मेटल डिटेक्टर की मदद लेता है तो उसे हतोडा तो नहीं मिलता लेकिन जमी में दबा हुआ खजाना मिल जाता है जिसमें काफी सारे सोने चांदी और कोपर क सिके थे जो कि रोमन एंपायर से संबंद रखते थे जिसके खोजने के बदले इंग्लेंड की सरकार ने उस किसान को 1.7 मिलियन डोलर की राशी नाम में दी मूवी पोश्टर लोरा इस्टोफर की स्माइला को एंटिक चीजों को कलेक्ट करना काफी पसंद था और जब एक दिन उसे 1850 में बनी एक मूवी का पोश्टर मिल जाता है तो वो काफी खुस हो जाती है लेकिन जैसे ही वो उस पोश्टर को अपने घर में ले जाकर उसको उपन करती है तो उ उसमें 1930 का ओरिजनल विंडो कार्ड मिल जाता है जिसकी कीमत उस मूवी पोश्टर से काफी जादा थी अबेंडोनेड कोईंस Joint Twins Collection का मालिक जेब बाइबल मेन एक दिन जब अपने परिवार के साथ अपने विरान पड़े घर में गूमने के लिए जाता है तो उन्हें वहाँ एक बेसमेंट मिलता है और जब वो उसके निचे जाते है तब ही उन्ने बेसमेंट में एक सोने के सिको से भरा हुआ बेग म लगेगा इसलिए वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पर क्लिक किजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलना